सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी बैठना है तो ठक कर बैठो, हार कर नहीं, हो सकता है एक बाजी हारे हो, लेकिन जिन्दगी नहीं, सर उठा कर फक्र से चलने की हसरत हो अगर, तो सीखिय गरदन कहां कितनी जुकानी चाहिए अंधेरे से मढडरू, सितारे अंधेरे में ही चमकते हैं, आप कभी भी सर्वगुण संपन्न नहीं हो सकती, ऐसा बनने की कोसिज भी आपके दुखों का कारण बनती है अर्थाद दिन के सबसे असुबसम में, साम पांच बचकर बटिस मिलट सी, साद बचकर बारा मिलट तक रहेंगा आज का भी जीत महुरत, अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में, दो पहर बारा बच कर चार मिलट सी, बारा बच कर पचुपन मिलट तक रहेगा, आज अन्रमा मीर राशी पर सुबह साथ बच कर चौतिस मिलट तक रहेगी, इसकी उपरांत कन्या राशी पर संचार करेगी, और अज के दिन अपने जीवन की वर्तमान इस्थिती का मुल्यांकन करने और अपनी योशनाओं को प्रात्मिक्ता के अधार पर बाटने के लिए बिलकुल उप्युकत है, अगर आप पिछले कुछ समय से आलसी में एसूस कर रहे हैं और काफी सारा काम इकठा हो गया है, तो आ अज अपने अंदर असीमित उर्जय अनुभाव करेंगे, जिससे आपके ये अधूरे काम संतोर जनब्धंग से पूरे हुपाईंगे, कोई नया काम शुरू करने के इस्थान पर पुरानी और वर्त हो चुकी, योशनाओं को हटाने और बाकी योशनाओं को पूरा करने के के लिए भी समय अच्छा है, आप अच्छ अमीर में असूस कर रहे हैं और धन को अपनी मित्र और परिवार के सांथ सेयर करने के लिए भी तैयार हैं, अच्छे कमपनी का मचले, दुर्श्य लोग भी आपके करिस्मी की तरफ आकर शृत हो रहे हैं, अब ये बनाए गए कन इक्षन भविश्य में सहायक साबित हो सकते हैं, प्रीजिनों के प्रते अपनी भावनाओं और प्रितग्यताओं को व्यक्त करनी के लिए आज के दिनों प्यूकत हैं, उन्हें बताए कि आप उनसे कित्ता प्यार करती हैं, उनके प्यार को भी मैसूस करें, जीवन में जानियों से इस्थाई निजात पानी के लिए जीवन शैली में बदलाव लाने का सही समय हैं, आज अप घर से बाहर तो बहुत शकरात मकता के साथ निकलेंगी, लेकिन किसी कीमती वस्तू के चोरी होनी की वज़े से आपका मुट खराब हो शकता हैं, अपने परिवार के उची जाय तो संकोष न करें क्योंकि इसके लिए आपकी काफी तारिफ होगी, अपने जीवन शाती को सप्राइस देते रहें, नहीं तो वह खुद को आपकी जीवन में महत्वहीं समझ सकता हैं, अच्छा आपके जोसीले अंदास से आपके शेहकर में आपसे आकरशित हो स कोई लाबदाय के आत्रा भी शंभव हैं, शकरात मकता रखेंगे तो काम की गती तेज हो सकती हैं, दुश्रों से मिल रहा साथ आपको प्रेरित बनाये रखेगा, दुश्रों पर निर्भरता दूर करने की कोशिश करें, परवार से सम्मंदित लिये गए निर्ने की वज़ पार्टनर के साथ मिलने के बाद भी एक डुश्रे के लिए नराज की दूर करने की कोशिश करें, सेर में भारीपन भी ओशकता है, आज के दिन आपके लिए खर्चा भरा रहने वाला है, कारेशेतर में आपके कुछ विरोधे आपर हावी रहेंगे, आपके कुछ खर्चे म मजबूरी में ना चाहते हुए भी करने पड़ेंगे, आप अपने भाई वा बहनों से यदि कोई मदद लेंगे तो, वह भी आपको असानी से मिल जाईगी, आप यदि किसी प्रोपर्टी की देल को फाइनल करने जा रहे थे तो, वह फाइनल होते होते रुख सकती है, इसम में आपको किसी बात को लेकर जूठा साबित हो शकता है, शवधान्या, बिना जानकारी हासिल किये, किसी भी खास नतीजे पर ना पूंची, खर्चों के अधिक्ता की भी इस्तिती बन रही है, इसलिए किसी भी कार्यों को बचट बना कर ही आरम करी, मननुकुल पर इनाम न मिलनी से अपना मनोबल बनाए रखें, तथा पुना प्रयास करें, बात करते हैं लव लाइफ की, पिछले कोई समय से आप अपने करियर और नौकरी के मुद्दों में विस्ते हैं, जिसकी वज़े से आपने अपनी परिवार और प्रिम्द प्रशंगों की उपी एक्षा की हैं, इसलिए समय की मांगए की जीवन की इन पहलूओं को आप प्रमुकता दे, आप इन मुद्दों की तरब भी ध्यान आकरिष्ट करें, अन्यथत भविश में समश्या सकती हैं, इस समय कोई भी आपके आकर्शन से बच नहीं पाएगा, आपके प्यान की गर्मी से प्रभ भवनाओं को वेक्त करेंगे, जिससे आप स्वयम को उनके करीब मैसूस करेंगे, थोड़ा समय अपने साथी के साथ भी बिताएं और अपनी प्यार के गर्मी का उन्हें एहसास करें, बिना जादा सोचे समझे अपनी भवनाओं को ऐसे ही बहने दे, बात करते हैं करियर की, वेपार में लाब पाना चाहते हैं तो सोच समझकर निवेश करी, कोई दोस्त या सुप चिन तक अचाना काई घरेलू मुश्यबतों को दूर करने में मदद करेगा, अपनी कड़ी महने से आप किस्मत पलट सकती हैं, अपने मनी भाव को उच्छे रखे इसके बाद दुनि बना सकती हैं, आज का इकारी छेतर के सुनहरे ओशरा आपका दरवाजा खटखटाएंगी, अज आपको पदुन्नती का शंदीश मिल सकता है, या नौकरी छेतर में बदलाव के भी असार हीं, जिसके लिए आप काफी समय से प्रयाश्रत थी, आपको ऐसी जगह से सहायता मि नहीं की थी, जो कि आपको प्रशिन्यता से अभी भूत कर सकती है, आपको ऐसी जगह से भी सहायता मिल सकती है, जिसकी कभी आपने मदद की रही हो, कारोबार में मौझूदा कामों पर ध्यान देना खीक होगा, कहीं पैसा रुका हुआ है तो जल्दी निकलवाने की करें वरना फस सकता है, ओपिस के साथियों से किसी बात पर वादिवात के इस्थिति ना बनने दी, इससे आपकी कार्य प्रणाली प्रभावित होगी, बात करते हैं सेहत की, इस बात पर आप ध्यान दे के आज ओपिस में कौन बिमार है, और उनके द्वारा प्रयोग किये जा रहें टेली फोन, लेप्टॉप या दूसरे उपकरनों का प्रयोग करने से बचें, अगर आप ऐसा कर पाएं तो असानी से संक्रमर से भी बच सकते हैं, आप बहुत परोपकारी हैं, और दुश्रों का जितना ख्याल आप रखते हैं, वा वास्ता में प्रसंसा के योग आपका दिन शुब हुँ